o level kya hai, क्या है इसके फायदे और इसे हम कैसे पास करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और आप सभी का बहुत ज़्यादा स्वागत है goalyaan पे। और आज हम जानेंगे o level के बारे में। तो सबसे पहले o level के थो-, छोटा सा ये समझ लेते हैं कि national institute of electronic information technology, जो कि नाइलिट नाम से जाना जाता है, यही आपको o level course कराती है, जो कि गवर्नमेंट संस्थान है ये, मतलब भारत सरकार द्वारा ये चलाया जाने वाला एक इंस्टीट्यूशन है। ये बहुत सारे सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है, ट्रिपल सी हो गया, ट्रिपल सी प्लस हो गया, B C C, triple C, triple C plus और O level, A level, B level, मतलब सारी चीज़ें, बहुत सारे कोर्सेज ये कराती है और सर्टिफिकेट लोगों को प्रोवाइड करती है, जो कि एक गवर्नमेंट सर्टिफिकेट होती है। इसका पहले नाम हुआ करता था डोएक, डोएक स्कीम के नाम से जाना जाता था, जो कि department of electronics and accreditation of computer courses इसका फुल फॉर्म होता था। एक साल का कोर्स माना जाता है ये, एक डिप्लोमा कोर्स है, याद रखना। डिप्लोमा और सर्टिफिकेट और डिग्री, तीन प्रकार के कोर्सेज होते हैं। सर्टिफिकेट बोले से ट्रिपल सी होता है, सर्टिफिकेट कोर्स माना जाता है, लेकिन डिप्लोमा बहुत बड़ा लेवल आ जाता है। सर्टिफिकेट के बाद डिप्लोमा कोर्स है ये। तो एक साल का कोर्स दो सेमेस्टर माना जाता है ये। आप चाहो तो इसको छह महीने में ही कंप्लीट कर सकते हो। ये भी सुविधा नाइलिट आपको प्रोवाइड करती है। कैसे, आगे मैं आपको बताता हूं। दो तरह के इस कोर्स को किया जा सकता है। पहला, आप इंस्टीट्यूट से कर सकते हो और दूसरा आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। अच्छा, इन दोनों में डिफरेंस क्या होगा? इंस्टीट्यूट पे क्या होगा, आपको वहां पे फिजिकली कंप्यूटर वगैरह मिलते हैं। जैसे बहुत लोगों के पास कंप्यूटर नहीं होता है, लेकिन वहां की फीस बहुत ज़्यादा होती है इंस्टीट्यूट की। अलग-अलग शहरों में अलग-अलग जगहों के हिसाब से फीस होती है। दिल्ली मुंबई में जाओगे तो आपको बीस से पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार तक चार्ज कर लेते हैं इंस्टीट्यूट में o level कंप्लीट करने के लिए। बाकी गांव वगैरह में आओगे, यहाँ भी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये अलग-अलग तरह के इंस्टीट्यूशन अलग-अलग कोर्सेज लेते हैं। लेकिन आप डायरेक्ट करोगे तो फीस बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपका, आप सिर्फ वही फीस लगेगा जो ऑफिशियल रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में फीस लगता है। कितना लगता है सब बताऊंगा मैं आपको। इसकी एलिजिबिलिटी, योग्यता क्या होनी चाहिए? बारहवीं पास आप इसको कर सकते हो, या फिर आईटीआई प्लस टेंथ भी हो तब भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अगर आप बारहवीं पास हो चुके हो तो ये कोर्स आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। क्यों? भविष्य में बहुत सारे काम इसके आ सकते हैं। इसके फायदे क्या होते हैं, job role क्या क्या हो सकता है। इस कोर्स को करने के बाद आप यूजर इंटरफेस डिजाइनर बन सकते हो किसी भी कंपनी में, अगर आप अच्छे से सीख के पढ़ के जाओगे तो। वेब डिजाइनर, वेब डिजाइनर आप बन सकते हो।
वेब पब्लिकेशन असिस्टेंट बन सकते हो आप, ऑफिस ऑटोमेशन असिस्टेंट बन सकते हो आप, आईओटी एप्लीकेशन इंटीग्रेटर बन सकते हो आप, और बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब में O level course की जरूरत पड़ती है, आपने सुना होगा। तो भविष्य में अगर आप बारहवीं पास हो तो आपके लिए एक अच्छा कोर्स माना जाता है। आप एक अच्छा कोर्स सोचते हो कि कौन सा कोर्स कर लें, ट्रिपल सी तो बहुत छोटा कोर्स होता है, एक सर्टिफिकेट कोर्स है, लेकिन अगर बड़े लेवल पर कोर्स करना चाहते हो आप, वो भी घर बैठे या फिर इंस्टीट्यूट से जाके, तो आप इस O level course को अभी कभी कर सकते हो। अगर आप बारहवीं पास हो, मेरे स्टूडेंट हो, क्योंकि मुझसे बहुत लोगों ने डिमांड किया था कि O level आप शुरू करिए, तो मैं O level अब शुरू कर रहा हूं, इतना समझ लो आप लोग। फीस जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इंस्टीट्यूट पे जाओगे तो बीस से पच्चीस हज़ार आपका खर्च होना ही है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट करते हो तो आपका पाँच हज़ार में काम हो जाएगा। अच्छा, पाँच हज़ार तो लगना लगना, चाहे आप इंस्टीट्यूट से जाओ चाहे भी डायरेक्ट जाओ, ये अलग फीस है। कोचिंग फीस अलग लेते हैं लोग, पढ़ाने की जो फीस लेते हैं वो अलग है, और ये जो फीस है ये गवर्नमेंट खुद लेती है, जो कि आपको अप्लाई करते समय देना पड़ता है। आपको वो भी बताता हूं मैं। इसमें चार पेपर कुल होते हैं। पहला paper M one R five के नाम से जाना जाता है। एम वन का मतलब होता है जैसे मॉड्यूल वन, मॉड्यूल वन बोले तो पेपर वन, इसको समझ लो कि एक तरह का क्या है ये, ये पेपर वन के नाम से जानते हैं। एम टू मतलब मॉड्यूल टू। अच्छा, आर फाइव जब लिख देते हैं इसका मतलब होता है रिवाइज्ड, रिवाइज्ड फाइव, मतलब पांच बार इसका सिलेबस रिवाइज्ड हो चुका है। जब पहली बार इसका सिलेबस बदला था तो उसका नाम था आर वन, दूसरी बार R two, R three, R four, R five, पांचवी बार इसका सिलेबस बदल चुका है, इस वजह से इसका नाम हो गया रिवाइज्ड फाइव। बाकी कुछ इसमें है नहीं। इसी तरह से सारे हैं, ये चार पेपर आपके होंगे, चारों सौ प्लस सौ, दो सौ मार्क्स के होंगे। सौ आपकी थ्योरी होगी और सौ आपका प्रैक्टिकल होगा, ध्यान रखना ये बात। तो वही पेपर एंड प्रैक्टिकल, फिर टोटल पेपर कुल दो सौ नंबर के होंगे। दो सौ में से आपको कम से कम फिफ्टी परसेंट पाना है, मतलब सौ नंबर तो पाना होगा। लेकिन इस तरह से नहीं, आपको आगे मैं बताता हूं होगा सब। जब आप लिखित परीक्षा और प्रैक्टिकल पास हो जाओगे उसके बाद एक प्रोजेक्ट आपको जमा कराना होता है लास्ट में। प्रोजेक्ट बना के कैसे बनाया जाएगा वो सब मैं बताऊंगा, क्या पढ़ना है आपको वो सब मैं बताऊंगा। बस आप करना क्या है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है goalyaan एप्लीकेशन का, उसको डाउनलोड करो या फिर प्ले स्टोर से आप goalyaan लिखना तो वहां से आपको मिल जाएगा और आपको हंड्रेड परसेंट सब कुछ पढ़ा के हंड्रेड परसेंट पास की गारंटी दी जाएगी। बस आपको पढ़ना तो पड़ेगा ना, बिना पढ़े तो होगा नहीं। एक अच्छा कोर्स है, पूरा डिटेल से सिखाया जाएगा। वो सिलेबस की बात करेंगे दोस्तों, जो एम वन नाम से मैंने आपको बताया, उसमें IT tools और नेटवर्क बेसिक्स होगा। इसमें अब आपको क्या-क्या सिखाया जाएगा, इसमें आपको पूरा कंप्यूटर, पूरा कंप्यूटर हिस्ट्री से लेके सब कुछ, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर जितनी चीजें होती हैं, इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस सब चीजें, और ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम और राइटर, राइटर मतलब वर्ड प्रोसेसिंग इसमें होगा। वर्ड प्रोसेसिंग में राइटर सीखोगे आप, स्प्रेडशीट होगा, स्प्रेडशीट में आप कैल्क सीखोगे इसमें, और इम्प्रेस में मतलब प्रेजेंटेशन में इम्प्रेस सीखोगे आप। मतलब पूरा जैसे ट्रिपल सी अगर आप किए होगे तो ट्रिपल सी में जो पूरा सिलेबस है वही ये पहले पेपर में सिलेबस है आपका। में से फिल इन द ब्लैंक्स आता है इसमें, फिल इन द ब्लैंक्स, आप समझदार हो, समझ सकते हो। उसके बाद ये तो थ्योरी में आएगा आपका, प्रैक्टिकल जो होगा वो अलग से होगा। प्रैक्टिकल में क्या होगा दोस्तों, तीन क्वेश्चन आपको करना होता है, तीन क्वेश्चन आपको करना होता है। तीन में से एक 25 नंबर का होगा, दूसरा भी 25 नंबर का होगा और तीसरा 30 नंबर का होगा। बस तीन क्वेश्चन आपको, तो 25 25 50 30 80 होता है। तो आपके मन में आएगा 80 तो हुआ, आप 100 बोल रहे थे, हाँ 20 नंबर का भाई वाइवा होता है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। अगर आप मेरे साथ जुड़ते हो तो ये तीनों क्वेश्चन आप आसानी से कर ले जाओगे बहुत इजीली, क्योंकि मैं पूरा टारगेटेड सिखा सिखाने का प्लान बनाया हूं कि जो भी क्वेश्चन आने की संभावना है, जो भी आ चुके हैं इसके पहले, सारा प्रैक्टिकल करके आपको सिखाया जाएगा। अगर नया क्वेश्चन भी आ गया तो आप अच्छे सीखे रहोगे तो बहुत आसानी से 25 नंबर आपके लिए हलवा रहेगा। बस 15 मिनट में खेल खत्म कर दोगे इस 25 मार्क्स का, इतना भी जान के चलना। मतलब कि ये आपका 100 नंबर बहुत आसानी से आप पा सकते हो। थोड़ा बहुत मिस्टेक हो गया वाइवा में, भले तो कुछ नंबर कट जाए आपका, लेकिन ये 100 नंबर आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा प्रैक्टिकल। लेकिन सीखना तो पड़ेगा ही आपको। इस ये जितना बता रहा हूं मैं सारे पेपर की बात कर रहा हूं, किसी एक पेपर की बात मैं नहीं कर रहा हूं, ये बात आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। अब ये समझ चुके हो आप, थ्योरी प्रैक्टिकल पूरा होगा इसमें, ठीक है। सारी चीजें आपको बताई जाएंगी अगर आप मेरे साथ जुड़ते हो तो, मतलब मेरे साथ अगर जुड़ते हो आप, कोर्स आपका सारी कोर्सेज कहाँ चलेगी, एप्लीकेशन goalyaan, लिंक डिस्क्रिप्शन वहाँ से डाउनलोड कर लेना, वो सारी चीज़ें चलेंगी। वहाँ पे डेमो क्लासेस हैं, सब कुछ है, देखना समझना, मजा आए तब पढ़ना शुरू कर देना, ये बात ध्यान रखना आपको। मेरे अलावा भी एक्सपर्ट टीम भी होगी, अभी तो मैं मैं ही सिखाऊंगा आपको पूरा अच्छे से, लेकिन जो अच्छा लगेगा मुझे एक्सपर्ट टीम से भी मैं आपको सिखवाऊंगा अच्छी अच्छी चीजें। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसी होगी ये समझ के चलो। Step one, first registration for O level, पाँच सौ रुपये लगेगा। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। सबसे पहले कहाँ पे, नाइलेट की वेबसाइट पे जाके सबसे पहले, जैसे आपको दिखा देता हूं मैं, ये जो वेबसाइट है नाइलेट की ऑफिशियल वेबसाइट जिस पे आप ट्रिपल सी अप्लाई किए थे, इसी वेबसाइट पे आपका रजिस्ट्रेशन होगा। जैसे कि इसको जब हटाओगे तो अप्लाई कहाँ कहीं से भी, मतलब आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आपके सामने एक विंडो होगा। किस कोर्स के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो, यहाँ पे देखोगे o level लिखा रहेगा, तो बस o level पूरा पहले डिटेल लिखा रहेगा आपको। ये सब पढ़ने लिखने के बाद मतलब आप पढ़ पढ़ सकते हो, पढ़ के बाद आगे बढ़ के पूरा।
अप्लाई अप्लाई कर सकते हो। मतलब कि ये एक तरह से, ये देखो यहाँ पे लिखा है स्टेप फोर, स्टेप सब कुछ लिखा है, तो पूरा बताया जाएगा कैसे कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे क्या करना है, सारी चीज़ें यहाँ पे रहेंगी। आपके पास कंप्यूटर हो तो आप खुद कर सकते हो, नहीं तो आप कहीं जाके साइबर कैफे से कर सकते हो। पाँच सौ रुपये इसकी फीस लगेगी। उसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया तो एक क्रिएट अकाउंट करना पड़ेगा आपको, वहाँ पे जाके क्रिएट अकाउंट, फिर लॉगिन पासवर्ड मिलेगा वहाँ से। उसके बाद लॉगिन करो आप अपने अकाउंट में, फिर उसके बाद पेपर लॉक होगा इसमें। जैसे चार पेपर मैंने आपको बताया होता है इसमें, तो आप एक पेपर के लिए हजार रुपये लगेगा, याद रखना। चार पेपर का चार हजार, याद रखना। ये भी चाहो तो दो पेपर दो, चाहो तो तीन दो, चाहो तो चारों दे दो, वो तो आपके क्षमता पर निर्भर करता है कि आप चारों दे सकते हो कि नहीं दे सकते हो। इसीलिए अगर जो चारों दे सकता है एक बार में, तो उसका एक ही बार में पूरा o level छह महीने में ही खत्म हो जाएगा। टोटल फी पांच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन, चार हजार मान लो कि पेपर का चार हजार रुपये लग जाएगा, सौ रुपये प्रोजेक्ट का लगता है आपका। लास्ट में एक प्रोजेक्ट जमा करना होगा। कुल छियालीस रुपये ऑफिशियल फीस है इसकी, थोड़ा बहुत अदर खर्चा है, इसलिए मैंने आपको पाँच हज़ार मोटा मोटा बता दिया था कि भाई अदर खर्चा जोड़ के पाँच हज़ार रुपये तो लगभग लगभग पड़ ही जाएगा आपका। अब पढ़ाई कैसे करने, पास कैसे करना है, देखो पास अगर आपको करना है तो पढ़ना तो पड़ेगा। अगर आपके पास पैसे ज़्यादा नहीं है तो मेरे साथ जुड़ो। इंस्टीट्यूट में ज़्यादा पैसे देने से अच्छा है आप एक लैपटॉप खरीद लो, आप घर बैठे पूरी तैयारी कर सकते हो अच्छे से। अगर लैपटॉप भी नहीं है तो भी आप पर पैसे नहीं है तो भी आप कर सकते हो। सबसे सस्ते रेट में आपको बहुत मिनिमम फी, देखो फी इसलिए वैल्यू बहुत ज़्यादा है o level की, सब लोग कोई फ्री नहीं पढ़ाता, तो फ्री की कोई वैल्यू भी नहीं होती है। इसीलिए याद रखना मिनिमम फी है आपकी। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, goalyaan एप्लीकेशन का डाउनलोड कर लो, आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। वहां से आपको सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, आप अच्छे से अच्छे ग्रेड आपको दिलाया जाएगा, लेकिन आपको मेहनत करना पड़ेगा। सारा प्रोसेस, सारी जानकारी, सब कुछ आपको बताई जाएगी। ऐप डाउनलोड कर लो आप लोग, ठीक है। और कोई सवाल और कमेंट्स पूछना। अब देखते हैं पास इसमें कैसे होना है, तो समझते हैं। इसमें बोल रहा है कि आपको 50% टोटल पाना है, प्रैक्टिकल और थ्योरी मिला के। उसके बाद इसमें कह रहा है 33% ईच, मतलब आप मान लो दोस्तों थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों आपने दोनों मिला के इसमें जुड़े गए, भी ध्यान रखना आपको, दोनों मिला के इसमें जोड़ा जाएगा। ये भी 100 नंबर का होगा, ये भी 100 नंबर का होगा, ये तो आपका हो गया फुल मार्क्स। उसके बाद आप दोनों में पहली बात तो 33% कम से कम पाना ही है। इसमें वेटेज होगा, मतलब थ्योरी का जो मार्क्स आपको मिलेगा उसमें मात्र 60% ही जोड़ा जाएगा। जैसे थ्योरी में आप 50 नंबर पाए बस, और प्रैक्टिकल में भी 50 ही पाए, तो इसका 60%, तो 50 का 60% कितना होता है, 50 का गुणे 60 बटे 100, तो होगा 30।
तीस नंबर मिला आपको। अच्छा प्रैक्टिकल में भी पचास पाए आप अगर तो प्रैक्टिकल का मात्र चालीस परसेंट ही जोड़ा जाएगा, ध्यान रखना आपको, चालीस बटे सौ मतलब कट जाएगा तो पाँच चौके बीस। तो दोनों मिलेगा तो पचास बन रहा है ना तो आप पास हो जाओगे, दोनों में अगर पचास पचास पाते हो तो। लेकिन मान लो आपका ऐसा नहीं हुआ कभी कभी क्या होता है, प्रैक्टिकल इजी हो जाता है। प्रैक्टिकल में तीन ही क्वेश्चन पूछे, अगर तीनों कर लिए आप तो अस्सी नंबर मिलेगा आपको। अस्सी अगर पा गए प्रैक्टिकल में, और इसमें आप दुर्भाग्य से ज़्यादा नहीं कर पाए, चालीस ही नंबर पाए बस, तो कितना बन रहा है ये देखना है आपको। तो चालीस साठ परसेंट, चालीस का साठ परसेंट कितना हो, चालीस गुणे साठ बटे सौ, तो बनेगा आपको मात्र चौबीस नंबर। लेकिन इसमें अस्सी अगर पाए हो आप तो अस्सी गुणे कितना, इसमें चालीस परसेंट, चालीस बटे सौ, तो आठ चौके बत्तीस नंबर पा जाओगे। तो तीस बीस पचास और चार दो छः, छप्पन नंबर आपका बन जाएगा दोस्तों। तो इस तरह से तब भी पास हो जाओगे आप। तो अगर इसमें बैलेंस गड़बड़ हो गया, इसमें बढ़ गया, उसमें बढ़ गया, उसमें, लेकिन थर्टी थ्री परसेंट तो दोनों में पाना ही है। उसके बाद आपको मोटा मोटा हिसाब लगा लेना, फिफ्टी परसेंट आपको बनाना है, थर्टी थ्री परसेंट कम से कम पाना है। इसका साठ परसेंट जोड़ा जाएगा, इसका चालीस परसेंट जोड़ा जाएगा, यही है इसका नियम भाई साहब। तो आपका पास आसानी से हो जाओगे। तो यही जानकारी थी o level के बारे में दोस्तों। कोई और सवाल रह गया हो आपको तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और अब सभी लोग अभी के अभी goalyaan एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना। उस पर क्या है कि आप जाके देखोगे सारी जानकारी आपको मिल ही जाएगी। आपको अच्छा लगे तो आप पढ़ते रहना और बाकी सारी चीज़ें आपको हेल्प की जाएगी, सारी की सारी हेल्प की जाएगी, इतना जान लेना। तो कोई सवाल रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। तो बस यही छोटी सी जानकारी आपको देनी थी o level के बारे में। उम्मीद है कि आप o level kya hai ये पता चल गया होगा, कैसे पास करें ये भी पता चल गया होगा। तो मिलते हैं फिर ऐसी किसी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।